नमस्कार फ्रेंड्स, मेरा नाम बबलू वर्मा, Paper Hacker में आपका स्वागत है। आज हम देखेंगे यहाँ पर सेकंड सेमेस्टर वाले history का यूनिट नंबर वन हो जाएगा, ठीक है, जिसमें एमसीक्यू क्वेश्चन देखने वाले हैं, ट्रिक के अनुसार याद करने वाले हैं, ठीक है। एक दो क्वेश्चन जो बचेगा वो आपको बस याद करना पड़ेगा, बाकी सारे के सारे ट्रिक के अनुसार हम याद कर लेंगे। तो बात करते हैं आज का तो हो जाएगा यूनिट नंबर फर्स्ट, ठीक है, और बाकी हम दो से तीन वीडियो में सारे के सारे खत्म कर देंगे। आज के बाद तीन वीडियो और प्रोवाइड होंगी, ठीक है, एमसीक्यू क्वेश्चन सारे के सारे खत्म हो जाएंगे ट्रिक के अनुसार याद कराते हुए। तो बात करते हैं सबसे पहले याद में क्या होना चाहिए। हमें याद होना चाहिए सबसे पहले आया था गुलाम वंश, उसके बाद आया था खिलजी वंश, उसके बाद आया था तुगलक वंश, तुगलक, उसके बाद आया था सैयद वंश, उसके बाद आया था लोधी वंश, ठीक है। तो सीरीज बाय याद कर लो, सबसे पहले गुलाम, खिलजी, तुगलक, सैयद, लोधी, गुलाम, खिलजी, तुगलक, सैयद, लोधी, ठीक है। तो इस प्रकार से क्वेश्चन बन सकता है कि खिलजी वंश के पहले कौन से वंश आया, कि खिलजी वंश के बाद में कौन सा वंश आया, तुगलक वंश के पहले कौन सा वंश आया, तुगलक वंश के बाद में कौन सा वंश आया, इस प्रकार से भी क्वेश्चन बन सकते हैं। तो गुलाम, खिलजी, तुगलक, सैयद, लोधी सीरीज बाय आपको याद होनी चाहिए, ठीक है। बढ़ते हैं, अब देखते हैं फर्स्ट क्वेश्चन यूनिट नंबर फर्स्ट। देखा है मोहम्मद गौरी ने भारत पर आक्रमण किया, कब किया था आपको बताना है, ग्यारह सौ बहत्तर, ग्यारह सौ पचहत्तर, ग्यारह सौ अस्सी या फिर ग्यारह सौ नब्बे में। तो क्वेश्चन का आंसर जो होगा वो होगा ग्यारह सौ पचहत्तर में। याद कैसे करेंगे? अब मोहम्मद गौरी, कोई गोरी मतलब गोरी लड़की समझ लीजिएगा, कोई गोरी लड़की है, भारत पर क्या कर रही है, आक्रमण कर रही है, ठीक है। तो भारत क्या करेगा, उसके जाल में फंस जाएगा। भारत के लड़के क्या आपको बताइए, वो क्या करेंगे, जाल में फंस जाएंगे और क्या करेंगे, फिर पछताएंगे, ठीक है। तो गौरी ने भारत पर आक्रमण किया और क्या हुआ भाई, भारत पछताया, ठीक है, पछताया। इस प्रकार याद कर लेना कि कोई गोरी लड़की के जहां से पढ़ोगे तो क्या करोगे, पछताओगे, मतलब पचहत्तर, ठीक है, तो याद हो जाएगा आपको बिल्कुल। बात करते हैं नेक्स्ट, तराइन का प्रथम युद्ध हुआ था। तो तराइन का प्रथम युद्ध किसके बीच हुआ था यह भी आपको पता है, मोहम्मद गौरी और पृथ्वीराज चौहान के बीच, ठीक है। तो तराइन का प्रथम युद्ध हुआ था वह कब हुआ था यह आपको बताना है, ग्यारह सौ अट्ठासी, ग्यारह सौ नवासी, ग्यारह सौ इक्यानवे, ग्यारह सौ बानवे। तो बात करते हैं तराइन का प्रथम युद्ध जो हुआ था वह हुआ था ग्यारह सौ इक्यानवे में, ठीक है, जिसमें क्या हुआ था, मोहम्मद गौरी ने मोहम्मद गौरी को हरा दिया था। किसने? पृथ्वीराज चौहान ने, ठीक है। पृथ्वीराज चौहान जो थे उन्होंने मोहम्मद गौरी को प्रथम युद्ध में, तराइन के युद्ध में हरा दिया था, ठीक है। अब बात करते हैं आगे की ओर, ये तो आपको पता ही है इक्यानवे बानवे में दो युद्ध हुए थे। नेक्स्ट बढ़ते हैं तराइन का द्वितीय युद्ध। तो तराइन का द्वितीय युद्ध हुआ था वो कब हुआ था? ये प्रथम कब हुआ था? ग्यारह सौ इक्यानवे में, और द्वितीय कब होगा? ग्यारह सौ बानवे में। अब एक साल के बाद मोहम्मद गौरी ने क्या किया, दोबारा फिर आक्रमण किया, और दोबारा फिर आक्रमण किया किस पर? पृथ्वीराज चौहान पर। किस किस में हो रहा है वो तो आपको पता ही है। पहला हुआ था गौरी और चौहान में, फिर हो रहा है किसमें? गौरी और चौहान में। अब गौरी और चौहान फिर युद्ध कर रहे हैं, इसमें कौन हारेगा? इसमें हार जाते हैं चौहान। चौहान को क्या मिलती है भाई? हार का सामना करना पड़ता है, और मोहम्मद गौरी तराइन युद्ध को जीत जाते हैं, ठीक है, सेकंड वाले के लिए। तो यहां पर जो राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा ग्यारह सौ बानवे। आगे बढ़ते हैं next question, question number four. ये तो आपको याद ही है सारे के सारे। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, मोहम्मद गौरी की मृत्यु हुई। ये क्वेश्चन याद करने के लिए थोड़ा सा, मोहम्मद गौरी की मृत्यु हुई थी, कब हुई थी? बारह सौ छह, बारह सौ सात, बारह सौ आठ, बारह सौ नौ। कब हुई थी भाई बताइएगा। अब मृत्यु किसी की हो रही है तो क्या होगा भाई? छोड़ के ही तो चला जाएगा। क्या करेगा? छोड़कर चला जाएगा। तो मैंने छोड़कर क्या कहा? छह बढ़ाया करके, छह बढ़ाया निकल के ना, बिल्कुल। तो यहां पर छोड़कर चला गया कौन? कह सकते हैं कोई गोरी लड़की थी, है ना, तो वो क्या हो गई भाई? छोड़कर चली गई। तो इस प्रकार से आप याद सकते हो गर्लफ्रेंड क्या हुई भी छोड़कर चली गई, ठीक है। तो गोरी मतलब गौरी जो थी वो क्या हो गई? छोड़कर चली गई। तो छह बिल्कुल याद रहेगा आपको, बिल्कुल सही। छोड़ कर चली गई मतलब मृत्यु हो गई उसकी। तो मोहम्मद गौरी की मृत्यु कब हुई थी? बारह सौ छह में हुई थी। आराम से आपको याद हो गया होगा। थोड़ी सी ट्रिक अटपटी है मगर फिर भी आपको याद रहने वाला है। आगे बढ़ते हैं। याद रखा है मोहम्मद गजनवी ने भारत पर आक्रमण किए, कितनी बार आक्रमण किए थे ये आपसे पूछ रखा है। बारह, पंद्रह, सत्रह या फिर अपना हो जाता है उन्नीस। तो राइट आंसर क्या होगा? मोहम्मद गजनवी ने जो आक्रमण किए थे वो किए थे सत्रह बार, ठीक है। तो right answer option number B हो जाएगा, ये तो आप याद कर ही सकते हो। आगे बढ़ते हैं, यह इस प्रकार से कर लो कि भारत को सताया, सताया मतलब सात, ठीक है, भारत को सताया, सताया मतलब सात, इस प्रकार से भी याद हो जाएगा, ठीक है, सत्रह याद रहेगा ना, बिल्कुल। आगे बढ़ते हैं, याद रखा है ग्यारह सौ चौरानवे, ग्यारह सौ चौरानवे में चंदावर युद्ध में कौन पराजित हुआ? अब यहां पर क्वेश्चन इस प्रकार से बन सकता है कि चंदावर जो युद्ध हुआ था वो कब हुआ था? चंदावर जो युद्ध हुआ था वह कब हुआ था? तो ये आपको याद कैसे करेंगे? देखो मैं एक वर्ड लिखूंगा, क्या लिखा मैंने? ना चंदा। क्या? ना चंदा। बस इतना ही आपको याद रखना है। जब कभी चंदावर युद्ध पूछे तो आपको क्या माइंड में आना चाहिए? ना चंदा। क्या? ना चंदा। तो ना से बन जाएगा नौ, चंदा से बन जाएगा चार, ठीक है। तो क्या हो जाएगा? ग्यारह सौ चौरानवे। ये तो आपको पता है इक्यानवे बानवे तराई का युद्ध हुआ था, और जो यहां पर चंदावर के युद्ध हो जाते हैं, जयचंद जो हो जाते हैं वो कौन थे? पृथ्वीराज चौहान के साथी थे, ठीक है। मगर इन्होंने मित्रघात किया था आगे चलकर, वो हम बात बताने वाले हैं। बात करते हैं यहां पर ग्यारह सौ चौरानवे में चंदावर का युद्ध में कौन पराजित हुआ था, ये आपसे पूछ रखा है। अब ये पूछ सकता है कि हमने क्या देख लिया, ना चंदा से इसकी डेट याद कर ली कि ग्यारह सौ चौरानवे में, ठीक है। यही बात करते हैं अब ये किस किस के बीच हुआ था चंदावर का युद्ध, तो ये हुआ था गौरी तथा किसके बीच? जयचंद के बीच। गौरी और जयचंद के बीच युद्ध हुआ था। ठीक है भाई, तो ये तो आपको याद होना चाहिए। तो यहां पर हो जाएगा, इसमें मोहम्मद गौरी ने किसको हरा दिया था? जयचंद को हरा दिया था। तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर गा। ठीक है, आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। कहां पहुंच गए भाई? कोई बात नहीं, आगे ही पहुंचना है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, नेक्स्ट क्वेश्चन का आंसर क्या होगा? क्वेश्चन रखा है, अरब आक्रमण के समय सिंध पर किसका शासन था? जो अरब आक्रमण हुआ था उस समय सिंध पर किसका शासक था, ये आपको बताना है। मोहम्मद बिन कासिम का, जयपाल का, दाहिर का, या फिर अपना हो जाता है आनंदपाल का। राइट आंसर बताना है क्या होगा। तो जो अरब का आक्रमण हुआ था, अरब के आक्रमण के समय सिंध पर किसका शासक था? तो वह हो जाता है दाहिर का। किसका था? दाहिर। तो याद कैसे करेंगे? यहां पर सिंध, सिंध एक नदी का नाम है, ये तो आप जानते ही हो, ठीक है। और नदी पता है जब पानी बहुत ही तेज आता है तो कैसे बहती है? हर हर प्रकार से बहती है, ठीक है। तो यहां पर आपको हर देखने को मिलेगा, ठीक है, हर हर करके बहती है, ठीक है। तो ये ट्रिक है सारी का याद करने की। तो सिंध नदी कैसे बहती है? हर हर करके। तो हर हर कहां छुपा है? तो छुपा हुआ मिलेगा दाहिर में। तो राइट आंसर ऑप्शन नंबर हो जाएगा गा। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। कुतुबुद्दीन ऐबक के मरने के बाद उसका उत्तराधिकारी कौन बना? कुतुबुद्दीन ऐबक था, जब उसकी डेथ हुई थी तो उसके बाद मरने के बाद उत्तराधिकारी कौन बना था, ये आपको यहां पर बताना है। तो उसका ही लड़का हो जाता है, उसका आपको बताना है नाम क्या था। इल्तुतमिश था, आराम शाह था, अली मर्दा खां था, या फिर इनमें से कोई नहीं। तो अली मर्दा खां तो था नहीं। इल्तुतमिश, अब आप इल्तुतमिश की तरफ जाओगे या जाओगे आराम शाह की ओर। तो इल्तुतमिश कौन था? इसका दास था। कौन था? दास था, ठीक है। मगर यह है कुतुबुद्दीन ऐबक के मरने के बाद नहीं बना था, ठीक है। कौन बना था? उसमें बना था आराम शाह। कौन बना था? आराम शाह। तो ऐसे करेंगे, कुतुबुद्दीन ऐबक, कुतुबुद्दीन ऐबक कह रहा है, ऐबक ऐबक भाई बोल फटाफट बोल। तो वो कह रहा नहीं मुझे आराम करने दो, मुझे आराम करने दो, मुझे बादशाह नहीं बनना है, है ना, मुझे बादशाह नहीं बनना है आपके बाद, मुझे बादशाह नहीं बनना है, मुझे आराम करना है, ठीक है। तो कुतुबुद्दीन ऐबक कह रहा है बक तू राजा बनेगा नहीं बनेगा? तो वो कह रहा है नहीं मुझे आराम करना है, मतलब आराम सा। तो आराम से याद हो गया ना कि कुतुबुद्दीन ऐबक के मरने के बाद उसका उत्तराधिकारी कौन बना था? आराम शाह बना था, ठीक है। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन अपना कह रहा है कि इल्तुतमिश की उत्तराधिकार, जो इल्तुतमिश था उसकी उत्तराधिकार परंपरा में सर्वाधिक उल्लेखनीय नाम कौन सा है? तो सर्वाधिक सर्वाधिक उल्लेखनीय नाम कौन सा हो जाता है इल्तुतमिश के अनुसार? आपको पता है कुतुबुद्दीन ऐबक ने क्या किया था? कुतुब मीनार का निर्माण प्रारंभ करवाया था, ठीक है। उसको पूरा किसने करवाया था? उसके दामाद कौन? इल्तुतमिश ने, ठीक है। तो यहां रखा है इल्तुतमिश के उत्तराधिकार परंपरा में सर्वाधिक उल्लेखनीय नाम किसका है? वह हो जाता है इल्तुतमिश की बेटी, जिसका नाम कौन हो जाता है? रजिया सुल्तान हो जाता है, ठीक है।
कौन हो जाता है? रजिया सुल्तान हो जाता है। तो राइट आंसर ऑप्शन नंबर खा हो जाएगा। नेक्स्ट बढ़ते हैं, तो इजी क्वेश्चन था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखा है, दास वंश का वास्तविक संस्थापक कौन था? दास वंश भी कह सकता है और गुलाम वंश भी कह सकता है। तो आपको मैंने बता रखा है कि ऐबक वंश का प्रथम शासक कौन था? ऐबक गुलाम वंश का, गुलाम वंश का प्रथम शासक कौन हो जाता है? कुतुबुद्दीन ऐबक हो जाता है। गुलाम वंश का जो अंतिम शासक हो जाता है वो कौन हो जाता है? कैकुबाद हो जाता है। ठीक है, यहां दे रखा है तुम्हारा अपना दास गुलाम वंश का, हाँ वही हो जाता है, कैकुबाद होता है। यहां रखा है कि गुलाम या फिर दास वंश का वास्तविक संस्थापक कौन था? तो पहला दे रखा है कुतुबुद्दीन ऐबक, इल्तुतमिश, रजिया सुल्तान या फिर बलबन। तो अभी मैंने आपको बताया है प्रथम शासक या वास्तविक संस्थापक हो जाता है कुतुबुद्दीन ऐबक, और लास्ट कौन हो जाता है? लास्ट हो जाता है कैकुबाद। ठीक है, तो दोनों आपको याद होने चाहिए। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। यहां देखा है अलाउद्दीन खिलजी दिल्ली की गद्दी पर कब बैठा? अलाउद्दीन खिलजी था वो दिल्ली की गद्दी पर कब बैठा? पहला दे रखा है अपना बारह सौ चौरानवे में, बारह सौ पिचानवे में, बारह सौ छियानवे में, तेरह सौ बीस में। तो राइट आंसर क्या होगा? अलाउद्दीन खिलजी दिल्ली की गद्दी पर कब बैठा, बताइएगा। अब जो अलाउद्दीन खिलजी है वह दिल्ली की गद्दी पर जब बैठेगा तो क्या करेगा भाई? खिल उठेगा, है ना। खिलजी, खिलजी क्या करेगा? खिल उठेगा, मतलब नाचेगा। क्या करेगा फिर? तो गद्दी बैठेगा तो क्या करेगा? नाचेगा। तो नाचे, नाचेगा, क्या करेगा भाई? नाचेगा। नाचे कहां से रखा है? यहां देखो बारह सौ छियानवे में। तो अलाउद्दीन खिलजी दिल्ली गद्दी पर बैठेगा तो क्या करेगा भाई? नाचेगा, है ना। तो नौ और छह बिल्कुल याद रहेगा, बारह सौ छियानवे। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। यहां देखा है अपना अलाउद्दीन ने गुजरात पर आक्रमण कब किया? तो अलाउद्दीन था उसने गुजरात पर आक्रमण कब किया था ये आपको बताना है। अब खिलजी वंश का प्रथम शासक कौन था? खिलजी वंश यहां पर आ गया, ठीक है। तो वो कौन हो जाता है? जलालुद्दीन खिलजी। कौन हो जाता है भाई? जलालुद्दीन, जलालुद्दीन खिलजी हो जाता है खिलजी वंश का संस्थापक, ठीक है भाई। तो बात करते हैं यहां पर अलाउ, जलाल, अलाउद्दीन ने गुजरात पर आक्रमण कब किया था? अब यहां पर अलाउद्दीन की बात कर रहा है, यहां पर गुजरात, तो याद कहां से करेंगे? गुजरात से। तो गुजरात, गुजरात में एक वर्ड छुपा हुआ है रात। क्या छुपा हुआ है? रात। यहां पर आपको मिलेगा रात, मतलब अलाउद्दीन ने रात में रात में आक्रमण कहां करेगा भाई? रात में क्या होती है? चोरी, मतलब किसी को सताने की बात है ना। तो यहां पर देखेंगे सतानवे, रात में क्या करते हैं चोर लोग, लोगों को सताते हैं, ठीक है। तो अलाउद्दीन ने गुजरात पर आक्रमण कब किया था? बारह सौ सतानवे, ठीक है। रात सतानवे, रात सतानवे, आराम से याद रहेगा बिल्कुल। आगे बढ़ते हैं, दे रखा है तुम्हारा अलाउद्दीन का चित्तौड़ पर आक्रमण कब हुआ? अलाउद्दीन ने चित्तौड़ पर आक्रमण कब किया था ये आपको बताना है।
एक आपको देखने को मिलेगा यहां पर अलग अलग दो भागों में डिवाइड करते हैं, तो एक तो हो जाएगा चित और प्लस एक क्या हो जाएगा तौड़, हो जाएगा ना तौड़। यहां से निकालो ता, ता से बनेगा तीन, यहां से निकालो ता, ता से बनेगा तीन, तीन तीन देखो कहां दे रखा है अभी, तीन तीन कहां दे रखा है, यहां देखो तेरह सौ तीन में। राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर गा। याद होते चल रहे हैं सारे के सारे, ठीक है। एक दो क्वेश्चन है भैया आपको याद करने हैं, बाकी कोई भी याद करना नहीं है, सारे के सारे यहीं पर देख के ही आप आंसर को ढूंढ सकते हो, ठीक है। तो यहां पर अलाउद्दीन का चित्तौड़ पर आक्रमण कब हुआ था? तेरह सौ तीन में। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट रखा है मलिक काफूर ने देवगिरी पर आक्रमण कब किया? जो मलिक काफूर था उसने देवगिरी पर आक्रमण कब किया था, ये आपको बताना है। पहला दे रखा है तेरह सौ पांच, तेरह सौ सात, तेरह सौ ग्यारह, तेरह सौ तेरह। राइट आंसर क्या होगा? मलिक काफूर ने देवगिरी पर आक्रमण कब किया था? यहां देखो देव, आपने एक मूवी देखी होगी अक्षय कुमार और सुनील रेड्डी वाली, ठीक है, उसमें देव दे रखा है, सुनील रेड्डी का, सुनील रेड्डी जहां उसका क्या था नाम था देव, ठीक है, और ये उसकी जो नाम याद नहीं आ रहा है, वो हीरोइन थी उसमें, ठीक है, तो समझ सकते हो। तो देव क्या, यहां देखो सात, देव क्या दे रहा था भाई, देव का साथ छोड़ दिया था किसने, हीरोइन ने, ठीक है। तो यहां पर सात बिल्कुल याद रहेगा आपके लिए, तेरह सौ सात, ठीक है। हर चीज को ट्रिक के अनुसार याद करनी पड़ेगी, कुछ ना कुछ तो ट्रिक बनानी पड़ेगी, ठीक है। अगर आप अच्छी लगती है तो आप भी बना सकते हो उसके लिए, ठीक है। तो रखा है मलिक काफूर ने देवगिरी पर आक्रमण कब किया? तो देव, देव का किसने साथ नहीं दिया, आप समझ सकते हो, ठीक है, सात से साथ नहीं दिया देव का। आपको पता सुलेन सिटी का नाम क्या था, देव, और देव को साथ नहीं दिया, ठीक है। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। यहां देखा है कि मलिक काफूर ने यह है मदुरा, मदुरा पर आक्रमण कब किया था? तो मदुरा, मदुरा को कर देना मदिरा, क्या कर दो, मदिरा। तो मदिरा पर आक्रमण कब किया था, अब यहां पर क्वेश्चन बन जाता है, ठीक है। तो मलिक काफूर ने मदुरा पर आक्रमण कब किया था? और मदिरा पीकर लोग क्या कहते हैं भाई, गहरी नींद में सो जाते हैं, ठीक है। गहरी नींद मतलब ग्यारह, तो ग्यारह कहां देखने को मिलेगा, देखने को मिलेगा तेरह सौ ग्यारह ईस्वी में, ठीक है। तो आपको याद हो गए सारे के सारे, बिल्कुल। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। नेक्स्ट रखा है कि अलाउद्दीन खिलजी की मृत्यु कब हुई? अलाउद्दीन खिलजी की मृत्यु कब हुई थी आपको बताना है। पहला दे रखा है तेरह सौ पंद्रह, तेरह सौ सोलह, तेरह सौ बीस, तेरह सौ पच्चीस। तो अलाउद्दीन खिलजी, खिलजी की मृत्यु कब हुई थी ये बताना है, ठीक है। तो ये आपको याद करना पड़ेगा, बस इसकी ही ट्रिक नहीं दे रहा हूं। इसका तो राइट आंसर होगा तेरह सौ सोलह में होगा, ठीक है, तेरह सौ सोलह में होगा। आगे बढ़ते हैं। दे रखा है खिलजी वंश का प्रथम शासक कौन था? अभी आपको बताया था मैंने, खिलजी वंश का प्रथम शासक कौन हो जाता है, वह हो जाता है, देखा है जलालुद्दीन खिलजी, अलाउद्दीन खिलजी, कुतुब, कुतुबुद्दीन खिलजी, या रखा है नसरुद्दीन खिलजी। तो राइट आंसर क्या होगा? खिलजी वंश का जो प्रथम शासक हो जाता है वह हो जाता है जलालुद्दीन खिलजी। ये सारे के सारे अगर आप कंटिन्यू क्लास में बने रहे होंगे तो सारे के सारे आपको अब तक याद हो गए होंगे, ठीक है। और बात करते हैं अंतिम शासक कौन था, तो अंतिम शासक को जो हो जाता है खिलजी वंश का वह हो जाता है अपना नसरुद्दीन खुसरो सुसरो शाह, खुसरो शाह भी कहते हैं उन्हें, ठीक है। तो यहां पर खुसरो शाह लिख दो, खुसरो शाह पूरा नाम है नसरुद्दीन खुसरो शाह, जो कौन थे? खिलजी वंश के अंतिम शासक हो जाते हैं। तो यहां पर आपके दो हमने चैप्टर देख लिए, एक देख लिया तुगलक वंश और एक दिया खिलजी, आ, एक देख लिया गुलाम वंश और खिलजी वंश, ठीक है। दो वंश यहां पर हमने देख लिए हैं। अगले क्या करेंगे, थोड़ा सा लेट हो चुका था तो इसलिए यहां पर आपको सिर्फ सत्रह ही क्वेश्चन दे रहा हूं, ठीक है। अगली बार में क्या करेंगे, दो से तीन यूनिट उठाएंगे और तीस से पैंतीस क्वेश्चन को कवर करेंगे दो तीन वीडियो में, सारा के सारा एमसीक्यू क्या कर देंगे, खत्म कर देंगे, ठीक है। तो वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करना, सारे के सारे याद करते हुए चलेंगे, और जिस किसी को याद नहीं करना है ट्रिक के अनुसार मैंने अच्छा नहीं लगता है, ठीक है, तो आप बिल्कुल बताइएगा, आपको बेसिक भी आपको एक ही वीडियो प्रोवाइड लास्ट में कर देंगे, ठीक है। लाइक शेयर सब्सक्राइब दबाकर ठोकना है सभी के लिए। तो फ्रेंड जय हिंद, जय भारत।